Hello friends, welcome to Study Home. Friends, quick revision notes of history के इस वीडियो में आज हम डिस्कस करेंगे वैदिक काल के इंपॉर्टेंट नोट्स को। इससे पहले के वीडियो में हमने सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में इंपॉर्टेंट नोट्स को डिस्कस किया था। फ्रेंड्स, हमने जाना था कि किस तरह से सिंधु घाटी सभ्यता लगभग तैंतीस सौ ईसा पूर्व में उसकी शुरुआत होती है और लगभग सत्रह सौ ईसा पूर्व में उसका पतन हो जाता है। और इसके पतन का मुख्य कारण बाढ़ को माना जाता है। ज़्यादातर विद्वान इसके पतन का कारण बाढ़ को मानते हैं, क्योंकि ये सभ्यता सिंधु घाटी सभ्यता सिंधु नदी के किनारे किनारे फैली हुई थी। इस कारण इसका संभावित कारण बाढ़ को माना जाता है। और इसके बाद में विकसित होती है लगभग पंद्रह सौ ईसा पूर्व से लेकर पंद्रह सौ ईसा पूर्व से लेकर छः सौ ईसा पूर्व तक वैदिक काल। वैदिक काल माना जाता है पंद्रह सौ ईसा पूर्व से लेकर छः सौ ईसा पूर्व तक। वैदिक काल को दो भागों में विभाजित किया जाता है, एक तो ऋग्वैदिक काल, दूसरा उत्तर वैदिक काल। ऋग्वैदिक काल का जो टाइम पीरियड है वो पंद्रह सौ ईसा पूर्व से लेकर एक हज़ार ईसा पूर्व तक माना जाता है और उत्तर वैदिक काल का एक हज़ार ईसा पूर्व से लेकर छः सौ ईसा पूर्व तक माना जाता है। फ्रेंड्स, सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग थे वो द्रविड़ कहलाते थे और ऋग्वैदिक काल के जो लोग हैं वो आर्य कहलाए हैं, आर्य। तो अगर शाब्दिक अर्थ देखा जाए तो वैदिक का अर्थ है, वेद शब्द से निर्मित हुआ है ये वैदिक, और वेद का मतलब होता है ज्ञान, ज्ञान यानी ज्ञान का काल। वैदिक सभ्यता या आर्य सभ्यता भारत में सैंधव सभ्यता यानी सिंधु घाटी सभ्यता के पश्चात विकसित नवीन सभ्यता यही थी। सिंधु घाटी सभ्यता के बाद में विकास होता है वैदिक सभ्यता का, वैदिक काल का। तो वेद आर्यों के इतिहास जानने का मुख्य स्रोत है इसमें, और वैदिक साहित्य इसकी रचना का श्रेय सामान्यतः आर्यों को जाता है। जो वैदिक साहित्य है यानी कि जो वेद हैं उनकी रचना आर्यों ने की थी। अब सबसे पहले बात करते हैं आर्यों के मूल निवास के स्थान के मुद्दे पर प्रमुख इतिहासकारों में मतभेद है, यानी अलग-अलग इतिहासकार इनका जो मूल निवास है कि ये कहाँ से आए थे इसके बारे में इनके मत अलग-अलग हैं। तो कुछ लोग इसे कश्मीर और हिमालय क्षेत्र से आए हुए मानते हैं, इनको एल डी कल के द्वारा ऐसा माना गया है, और पंडित गंगानाथ झा इसको ब्रह्म ऋषि देश से मानते हैं। ब्रह्म ऋषि देश जो कि ये पंजाब से लेकर मथुरा तक फैला हुआ था, इसको ऋषियों का देश कहते हैं या संतों की भूमि कहते थे। ऐसा पंडित गंगानाथ झा मानते हैं कि ये लोग आर्य, आर्य जो लोग थे वो ब्रह्म ऋषि देश से आए थे। और सप्त सैंधव प्रदेश डॉक्टर अरविंद चंद्र दास मानते हैं। दोस्तों, सप्त सैंधव प्रदेश उस प्रदेश को माना जाता है जो कि सिंधु और, और सिंधु के अलावा उसकी पांच सहायक नदी और उसके अलावा सरस्वती, सिंधु और उसकी पाँच सहायक नदी और सातवीं सब सरस्वती नदी, यानी इस तरह से सात नदियों का जो प्रदेश है उसको सप्त सिंधु प्रदेश मानते हैं। तो डॉक्टर अरविंद चंद्र दास मानते थे कि ये सप्त सिंधु प्रदेश से आए हैं। और देविका प्रदेश यानी मुल्तान जो कि पाकिस्तान में है, डी एस द्विवेदी मानते हैं। और दक्षिणी रूस से मानते हैं गार्डन चाइल्ड। गार्डन चाइल्ड मानते हैं कि आर्य जो है दक्षिणी रूस से आए थे। मध्य एशिया से मानते हैं मैक्स मूलर और उत्तरी ध्रुव से आया हुआ इनको मानते हैं पंडित बाल गंगाधर तिलक। तिब्बत से मानते हैं स्वामी दयानंद सरस्वती। जर्मनी से आया हुआ इनको मानते हैं हार्ट एवं पेनका। और हंगरी से मानते हैं गाइल्स। आर्यों को हंगरी से आया हुआ मानते हैं गाइल्स। तो इस तरह से विद्वानों में, इतिहासकारों में इनके जो मूल निवास है कि ये कहाँ से आए हैं, इसके बारे में मतभेद है। तो अब बात करेंगे वैदिक साहित्य की। वैदिक साहित्य में हमको चार वेद प्राप्त होते हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। ये चार वेद थे और इनके चारों के चार चार ही भाग होते हैं, संहिता, ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्यक और उपनिषद। तो संहिता में इसके जो श्लोक या मंत्र वगैरह दिए गए हैं इन वेदों के, जो चार चार भाग हैं, संहिता, ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्यक और उपनिषद। इनमें सबसे पहले संहिता है। संहिता में इनके जो श्लोक या मंत्र आदि हैं वो दिए गए हैं। दूसरा ब्राह्मण ग्रंथ, ब्राह्मण ग्रंथ में इनकी व्याख्या की गई है, व्याख्या, और इसमें इनके इसके कर्मकांडों के बारे में बताया गया है। और उपनिषद, उपनिषद का मतलब होता है कि गुरु के पास में बैठ के ज्ञान प्राप्त करना। तो इस तरह से इनके चार भाग हैं। और सबसे पहले अब बात करें ऋग्वेद की, तो वैदिक साहित्य में सबसे प्राचीन ग्रंथ माना जाता है ये। सबसे पुराना जो वेद है वो प्राचीन वेद ऋग्वेद को माना जाता है और सबसे प्राचीनतम ग्रंथ भी है। इसमें स्तोत्र और प्रार्थनाओं का संकलन है। स्तोत्र का मतलब है कि ईश्वर की स्तुति करने के मंत्र और श्लोक आदि इसमें दिए गए हैं, प्रार्थनाएं दी गई हैं। इसमें कुल दस मंडल हैं जिनमें एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं और दस हज़ार पाँच सौ बावन ऋचाएं हैं। एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त में एक हज़ार सत्रह सूक्त साकल में हैं और ग्यारह सूक्त बालखिल्या में हैं। और इसमें जो महत्वपूर्ण चीज़ों का उल्लेख मिलता है उनके बारे में बात करेंगे तो गोत्र आदि का इसमें उल्लेख मिलता है। शूद्र वर्ण का सर्वप्रथम उल्लेख इसी में देखने को मिला है। गायत्री मंत्र का उल्लेख भी ऋग्वेद में देखने को मिलता है जिसके रचनाकार विश्वामित्र हैं। इसमें लोहे का कोई उल्लेख नहीं माना जाता। और नदी सूक्त में 21 नदियों का वर्णन देखने को मिलता है। नौवें मंडल में सभी 114 सूक्त सोम को समर्पित हैं। 114 सूक्त सोम को समर्पित, सोम कहते हैं चंद्र देवता को। पुरोहित होता जो होता है मुख्य परामर्शदाता राजा का, उसके बारे में वर्णन है। और ब्राह्मण ग्रंथ, इसके ऋग्वेद के ब्राह्मण ग्रंथ हैं ऐतरेय और कौश कौशिकता के नाम से। और दसवें ये जो दिया गया है शूद्र वर्ण कहाँ पे दिया गया है? दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में, दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में दिया गया है। और गायत्री मंत्र दिया देखने को मिलता है हमको तृतीय मंडल में। गायत्री मंत्र हमको मिलता है तृतीय मंडल में देखने को। और दूसरा आता है यजुर्वेद। तो यजुर्वेद में स्तोत्र और कर्मकांड का वर्णन दिया गया है। गद्य और पद्य दोनों में है ये। इसकी दो शाखाएँ हैं, कृष्ण यजुर्वेद और शुक्ल यजुर्वेद। कृष्ण यजुर्वेद गद्य और पद्य दोनों में है और शुक्ल यजुर्वेद केवल पद्य में है। और अंतिम भाग है इसका ईशोपनिषद, आध्यात्मिक चिंतन से संबंध संबंधित भाग है ये। और ब्राह्मण ग्रंथ इसका है शतपथ और तैत्तिरीय। साम ब्राह्मण ग्रंथ है इसका शतपथ और तैत्तिरीय। और इसमें अधर्वर्य माना गया है, अधर अधर्वर्यु अधर्वर्यु माना गया है कर्मकांडों को संपन्न कराने वाला पुरोहित, पुरोहित यानी कि पुजारी। और अगला है सामवेद। तो सामवेद, साम का अर्थ होता है संगीत और गान, यानी कि ये संगीत से संबंधित वेद है। इसमें यज्ञों के अवसर पर पाए जाने वाले मंत्रों का संग्रह दिया गया है। मंत्रों को गाने वाले पुरोहित को उद्गाता कहा गया है। और कुल अठारह सौ पचहत्तर इसकी ऋचाएं हैं, रचनाएं हैं। और प्रमुख शाखाएं हैं इसकी कौथुमीय, राणायनीय और जैमिनीय, इसकी प्रमुख शाखाएं हैं। और इसके ब्राह्मण ग्रंथ हैं तांडे और पंचविश, तांडे और पंचविश इसके ब्राह्मण ग्रंथ हैं। और चौथा है यजुर अथर्ववेद। अथर्ववेद में 20 कांड दिए गए हैं, 730 सूक्त हैं और 5987 मंत्रों का संग्रह दिया गया है। 5987 मंत्रों में से 1200 मंत्र ऋग्वेद के ही इसमें दिए गए हैं। और इसमें ब्रह्मा का वर्णन देखने को मिलता है। अथर्ववेद के मंत्रों का उच्चारण करने वाला वाले पुरोहित को इसमें ब्रह्मा कहा गया है। और <clears throat> दो शाखाएं हैं इसकी, पिप्पलाद और शौनक। पिप्पलाद और शौनक इसकी दो शाखाएं हैं। उल्लेख इसमें हमें देखने को मिलता है मगध और अंग प्रदेश का, जो कि दूरस्थ प्रदेश थे, और सभा और समिति का उल्लेख देखने को मिलता है, जो कि प्रजापति की दो पुत्रियां थीं। ब्राह्मण ग्रंथ है इसके गोपथ, एकमात्र इसका ब्राह्मण ग्रंथ है, एक ही है गोपथ। और अब आगे कुछ जो महत्वपूर्ण ब्राह्मण ग्रंथ हैं, शतपथ ब्राह्मण। शतपथ ब्राह्मण जो कि मिलता है हमको शुक्ल यजुर्वेद में। शुक्ल यजुर्वेद का ब्राह्मण ग्रंथ है ये। इसमें जो महत्वपूर्ण उल्लेख मिलते हैं देखने को हमको, वो मिलते हैं पुनर्जन्म का सिद्धांत इसमें देखने को मिलता है, जल प्लावन की कथा इसमें मिलती है, पुरूरवा और उर्वशी का आख्यान इसमें हमको मिलता है, और पुरुष में एक यज्ञ का वर्णन मिलता है, पत्नी को पति की अर्धांगिनी बताया गया है, कुरु और पांचाल, कुरु और पांचाल वैदिक सभ्यता के सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि बताए गए हैं, और इसमें राजसूय यज्ञ का हमको उल्लेख देखने को मिलता है। और दशराज्ञ युद्ध, दशराज्ञ युद्ध यानी जो कि दस राजाओं के बीच युद्ध हुआ था वैदिक काल में, ऋग्वेद के सातवें मंडल में देखने को मिलता है हमें ये। प्रत्येक पक्ष में आर्य और अनार्य की भागीदारी थी।
और पुरुषुणी परुषुणी यानी कि रावी नदी के तट पर लड़ा गया था। भरतों के राजा थे राजा सुदास और दूसरे पक्ष में थे दस राजाओं का संघ। राजा सुदास जो थे त्रित्सु राजवंश के थे और वर्सेस दस राजाओं के बीच में लड़ा गया था। पंचजन तथा पांच लघु जनजातियां, पांच लघु जनजातियां, पांच तो इसमें राजा थे पांच जन, और पांच लघु जनजातियां थी अलिन और पख्त, बलाना, शिव और विरसाणिन के राजा थे। तो इस तरह से यानी कि पंचजन और पांच लघु जनजातियों के बीच में ये लड़ा गया था। तो इसमें जो विजय हुई थी वो सुदास, राजा सुदास की हुई थी, अंतिम रूप से विजय हुई थी। और इनके पुरोहित थे, पुरोहित होते हैं मुख्य परामर्शदाता यानी कि मुख्यमंत्री थे इनके वशिष्ठ इस युद्ध में। तो और इसके अलावा बात करेंगे उपनिषद। उपनिषद यानी कि वेदांत। वेदांत बना है वेद प्लस अंत से, यानी वेदों का अंत। वेदों का अंत का मतलब वेदों का सार। वेदों का सार मिलता है हमको उपनिषदों में। उपनिषद हैं टोटल संख्याओं में 108 हैं ये वैसे, लेकिन मुख्य रूप से ये 19 हैं। प्रमुख जो उपनिषद हैं वो 19 हैं, दर्शन पर आधारित हैं और सब शाब्दिक अर्थ है इनका ज्ञान प्राप्ति हेतु शिष्य का गुरु के समीप बैठना। उपनिषद का मतलब होता है ज्ञान प्राप्ति के लिए शिष्य का गुरु के पास बैठना। तो किस उपनिषद में क्या उल्लेख मिलता है? श्वेतासर, श्वेताश्वर में मोक्ष का पहला उल्लेख देखने को मिलता है। बृहदारण्यक, बृहद आरण्यक में याज्ञवल्क्य और गार्गी का संवाद हमको देखने को मिलता है। छांदोग छांदोग्योपनिषद, छांदोग्य उपनिषद में हमको ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ तीन आश्रमों का उल्लेख मिलता है। सत्यकाम और जाबाल की कथा देखने को मिलती है। और जाबालोपनिषद, जाबाल उपनिषद में चारों आश्रम, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास, चारों आश्रमों का उल्लेख देखने को मिलता है। मुंडकोपनिषद में हमको सत्यमेव जयते का उल्लेख मिलता है। कठोपनिषद में यम और नचिकेता का प्रसंग देखने को मिलता है। यम और नचिकेता की कहानी हमको देखने को मिलती है। अब बात करेंगे ऋग्वैदिक काल के, जो वैदिक काल के जो शब्द थे, प्रमुख शब्द जिनके बारे में अक्सर पूछ लिया जाता है एग्जाम्स में कि वैदिक वैदिक काल में इस शब्द का मतलब क्या था। तो कृष्ण अयस, कृष्ण अयस का मतलब था लोहा। कुशीद कहा जाता था ऋण को, कुशीदिन कहा जाता था ऋणदाता को, जो कर्ज देता था उसको कहा जाता था कुशीदिन। तक्षा कहा जाता था बढ़ई को, वैकनाट कहा जाता था सूदखोर को, सूदखोर जो ब्याज पे पैसे देते हैं। और अरित्र कहा जाता था पतवार को, स्पष्ट कहा जाता था गुप्तचर को।
और प्रमुख नदियाँ जो थीं ऋग्वैदिक काल की, उनके बारे में जानेंगे। तो सरस्वती का उल्लेख इसमें हमें मिलता है ऋग्वेद में, जो उसकी सबसे पवित्र नदी मानी गई है। अन्य नाम इसके थे नदीत्मा, देवीत्मा और मातेत्मा। ये सरस्वती नदी के अन्य नाम थे और सबसे पवित्र नदी मानी गई है वैदिक काल की। सिंधु सिंधु नदी का ऋग्वेद में सर्वाधिक बार उल्लेख हमको देखने को मिलता है सिंधु नदी का। और अन्य नाम है इसके हिरण्यनी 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 इसके आर्थिक महत्व के कारण इसको ना, नाम दिया गया था। और परावत परावत अरब सागर में वो जगह है जहाँ पे सिंधु नदी गिरती थी। सिंधु नदी अरब सागर में जहाँ पे गिरती थी वो उस जगह का नाम है परावत। तो ये सब चीज़ें हमें वेदों में आ, मिलती हैं। और इसके अलावा महत्वपूर्ण तथ्य हैं जो कि अक्सर पूछे जाते हैं वैदिक काल से, क्वेश्चन यहीं से पूछा जाता है। ग्रामणी ग्रामणी क्या होता था? ग्राम का मुखिया होता था। यहाँ पर मैं बता दूं आपको कि सबसे छोटी इकाई होती थी आ, परिवार, जिसको कुल कहते थे, और कई कुलों से मिलकर बनता था ग्राम, ग्रामों से मिलकर बनता था विश, और विश से मिलकर बनता था जन, और जन से मिलकर बनता था राष्ट्र। तो ग्राम, ग्रामीणी जो होता था ग्राम का मुखिया होता था। जैसे आज गांव का प्रधान होता है, ऐसे ही उस टाइम में ग्रामीणी होता था। विस्पति विष का प्रमुख होता था। विष बनते थे कई ग्रामों को मिला के, और कई विषों को मिला के बनता था जन। और यहाँ वैदिक काल में उपाध्याय क्या था? उपाध्याय उन लोगों को कहते थे जो जीव का जीविकोपार्जन, मतलब अपना जीवन चलाने के लिए जो वेद पढ़ाने वाले अध्यापक होते थे, उपाध्याय कहलाते थे। सभा कुलीनों और वृद्धों की संस्था होती थी। समिति सर्वसाधारण की संस्था होती थी। ग्रामीण आर्यों की मूल संस्कृति होती थी। और अश्म चक्र रहट की चरखी को कहा जाता था। अश्म चक्र रहट की चक्की को कहा जाता था। व्यापार अदल बदल प्रणाली पर आधारित था। और सबसे महत्वपूर्ण वस्तु थी गाय मानी जाती थी। गाय के बदले ही चीजें खरीदी जाती थी और बेची जाती थी। गाय का उल्लेख मिलता है। एकराट सर्वोच्च शासक होता था, अथर्ववेद में इसका उल्लेख मिला है। एकराट सर्वोच्च शासक को माना जाता था। और परीक्षित मृत्युलोक के देवता को माना जाता था। मृत्युलोक के देवता को परीक्षित कहा जाता था। त्रिवर्ग धर्म, अर्थ और काम, पुरुषार्थ, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, ये चारों पुरुषार्थ माने गए हैं, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। अब बात आती है प्रमुख ऋग्वैदिक देवता। ऋग्वैदिक काल में प्रमुख देवता जो थे, पृथ्वी के देवताओं में पृथ्वी, सोम, बृहस्पति और अग्नि को माना गया है। सोम तीसरे सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता थे। ऋग्वैदिक के नौवें मंडल में सभी मंत्र इनको समर्पित थे। और अग्नि दूसरे सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता थे। और ऋग्वैदिक के ऋग्वेद ऋग्वेद के 200 सूक्त इनको समर्पित हैं, अग्नि को।
और आकाश के देवता माना गया है मित्र को, वरुण को, पूषण को, अश्विन को, सूर्य को और विष्णु को। तो वरुण के बारे में समुद्र के देवता और रित के नियामक, रित कहते हैं सत्य का नियम, रित कहते हैं हम सत्य के नियम को, सत्य का नियम। तो ये सत्य के नियम के नियामक थे, नैतिक व्यवस्था के प्रधान थे और ऋतस्य गोपा यानी सत्य के नियम का पालन कराने वाले वरुण देवता थे। पूषण देवता वनस्पतियों और औषधियों के देवता थे और इनके रथ को बकरे खींचते थे। इनके रथ को कौन खींचता था? बकरे। और अंतरिक्ष के देवता माना गया है पर्जन्य को, इंद्र को, रुद्र को, आप को, मरुत को और वायु को। ये अंतरिक्ष के देवता होते थे और इंद्र इनमें सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता माना गया है। पुरंदर किलों को तोड़ने वाला, विश्व के स्वामी, ऋग्वेद के ढाई सौ, दो सौ पचास सूक्त इनको समर्पित हैं। आर्यों के युद्ध नेता, वर्षा के देवता, यानी कि इनके क्या क्या महत्व है, ये सबसे महत्वपूर्ण देवता है। इनको पुरंदर भी कहा जाता है, जो कि किलों को तोड़ने वाला, विश्व के स्वामी भी कहा जाता है। आर्यों के युद्ध नेता और वर्षा के देवता भी इनको माना जाता था। अब वेदों में एक उल्लेख मिलता है विराट पुरुष का। विराट पुरुष में यह बताया गया है कि किस जाति की उत्पत्ति है, किस वर्ण की उत्पत्ति कौन ब्रह्मा के किस शरीर के अंग से हुई है। तो इसमें ब्राह्मण की उत्पत्ति मानी गई है मुख से। ब्राह्मण की उत्पत्ति ब्रह्मा के मुख से मानी गई है, भुजा से मानी गई है क्षत्रिय की उत्पत्ति, और जांघ से मानी गई है वैश्य की उत्पत्ति, और शूद्र की उत्पत्ति मानी गई है पैर से। यानी कि वैदिक काल में शूद्र को सबसे नीचे स्तर का माना गया है और सबसे उच्च स्तर का माना गया है ब्राह्मण को। ये चार वर्ण थे वैदिक काल में। और पंचजन, पंचजन का वर्णन हमको देखने को मिलता है। पंचजन उस टाइम के पांच कबीले थे। पांच कबीले कौन कौन से थे? अनु, दुर्य, पुरु, यदु और तुर्वसु। ये पांच कबीलों का उल्लेख हमें देखने को मिलता है वैदिक काल में। और वेदत्रयी कहा जाता है ऋग्वेद को, यजुर्वेद को और सामवेद को। वेदत्रयी अगर पूछा जाता है तो तीन वेद आते हैं, इसमें अथर्ववेद नहीं आता है। और संहिता, तो संहिता चारों वेदों के लिए है। ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, चारों वेदों की संहिता अलग-अलग है। वेदांग, वेदांग किनको कहा गया है? वेदांग कहा गया है जो कि वेदों का ज्ञान प्राप्त करने में सहायक चीजें होती हैं। वेदों का ज्ञान प्राप्त करने में सहायक, तो वेदों का ज्ञान प्राप्त करने में सहायक जो चीजें बताई गई हैं वो शिक्षा है, कल्प है, व्याकरण है, निरुक्त है, छंद है और ज्योतिष है। वेदों का ज्ञान प्राप्त करने के लिए करने में सहायक ये चीजें बताई गई हैं शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष, जिनको वेदांग कहा गया है। वेदांग।
और फ्रेंड्स, अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हम डिस्कस करेंगे, ऋग्वैदिक काल कालीन जो नदियाँ थी उनके आधुनिक नाम क्या है। ये अक्सर पूछा जाता है एग्जाम्स में, चाहे वो कोई भी एग्जाम हो, ias का एग्जाम हो, pcs का एग्जाम हो या अन्य कोई भी एग्जाम हो, अक्सर ये क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि ऋग्वैदिक कालीन यानी जो आधुनिक नदियां हैं उनके ऋग्वैदिक नाम क्या हैं। यानी चेनाब नदी को कहा जाता था अश्किनी, व्यास नदी को कहा जाता था विपासा, रावी नदी को कहा जाता था परुष्णी, परुष्णी, झेलम को कहा जाता था वितस्ता, और सदानीरा को यानी गंडक को सदानीरा कहा जाता था, सतलज को सुतुद्री और घग्गर को द्रसद्वती, घग्गर को द्रसद्वती। ये ऋग्वैदिक काल नाम, कालीन नाम है जो कि आधुनिक नाम इस तरह से हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर इससे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो आप याद रखेंगे। और इसमें सबसे अंतिम चीज़ कि कौन से मंडल का, ऋग्वेद के कौन से मंडल की रचना किस ऋषि ने की है या किस देवता ने की है, इसके बारे में जानेंगे। तो प्रथम मंडल ऋग्वेद का लिखा है, रचना की है मधुच्छमदा, मधुच्छमदा और मेधातिथि ने। द्वितीय मंडल का रचयिता माना जाता है गृत्समद को, गृत्समद। तृतीय मंडल का रचयिता माना जाता है विश्वामित्र को। चतुर्थ मंडल का रचयिता माना जाता है वामदेव को। और पंचम मंडल का अत्रि को, अत्रि ऋषि को। और षष्ठम का भारद्वाज को। सप्तम मंडल का रचयिता माना जाता है वशिष्ठ को। अष्टम का कण्व और अंगिरस को। नवम मंडल का रचयिता माना जाता है सोमदेवता और अन्य ऋषि को। दसम मंडल का माना जाता है विमदा, इंद्र, शची और अन्य देव देवताओं को। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। वैदिक काल की सभी इंपॉर्टेंट चीज़ें हमने डिस्कस की जो कि अक्सर एग्जाम्स में पूछ ली जाती हैं। आई होप कि आपके लिए ये वीडियो हमारा यूजफुल साबित होगा और आप इसे लाइक करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, साथ ही हमारा चैनल Study Home सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, please subscribe Study Home.